Good morning children, Namaskar parents तो अभी हम शुरू करें हैं अपनी छोटी सी पोएम के साथ मकडी ककडी लकडी हमने तीन चीजे देखी, दादा तीन चीजे देखी एक डाल पर थी एक मकडी, लकडी पर बैठी थी मकडी, मकडी खा रही थी ककडी ककडी हमने तीन चीजे देखी, दादा तीन चीजे देखी एक खेत में थी कुछ बालू, बालू पर बैठा था भालू, भालू खा रहा था आलू, भालू बालू आलू, भालू, आलू, बालू, बालू, आलू, भालू या आपके एक पोयम है, छोटी सी मकडी, ककडी और लकडी आपको learn करनी है अब हम आते हैं अपने चाप्टर पे जो कि है बंदर और गिलहरी ठीक है दो चाप्टर यहाँ पर आती है बंदर और गिलहरी के बारे में एक बंदर पेड़ पर बैठा था बंदर की पूझ बहुत लंबी थी इतनी लंबी थी कि जमीन पर लटक रही थी एक गिलहरी जमीन पर उचल कूद कर रही थी क्या बोड़ रहे हैं आपर बंदर और गिलहरी के बारे में आपर एक बताया एक बंदर का डेमोंस्ट्रिशन दिया है बंदर के बारे में बताया है कि एक बंदर कहां बैठा था पेड़ पे बैठा हुआ था और बंदर की जो पूँच थी वो लंबी थी कितनी बहुत लंबी सी उसकी पूँच थी इतनी लंबी थी कि जमीन पर लटक रही थी यानि कि इतनी लंबी थी उसकी पूँच कि वो क्या कर रही थी जमीन पर लटक रही थी और एक गिलहरी जमीन पर उचल कूद कर रही थी जमीन पर क्या कर रही थी उचल कूद अचानक उसे पूँच दिखाई थी क्या दिखाई थी उचल कूद कर रही थी नीचे और उसे क्या लंबे सी पूँच दिखाई देगी उसने सोचा यह जूला कहां से आया क्या सोचा अब उसने कि जूला कहां से आया बट वो ओरिजिनली में क्या थी सही माइने में उग गया थी एक उपर से जो क्या थी बंदर की पूंच थी पर उचलकूत करते वे तो उसे एक पूंच भी दिखी उसे लगा यह जूला है मैं इ थोड़ी देर पहले तो नहीं था, क्या बोला उसने कि थोड़ी देर पहले तो यहां पर कुछ भी नहीं था, और अब यहां से यहां पर जूला कैसे आ गया, तो वहां पूँच पर चड़कर जूलने लगी, क्या करने लगी, वो पूँच पर चड़कर जूलने लगी, बंद जब वो पूछ पर लटक गई, तो वो हिलने लगी, तो जब बंदर की पूछ पर चड़ी, तो उसने लगा कि कुछ हिल रहा है, मुझे गुदगुदी सी हो रही है, तो आगे, उसने नीचे देखा, वह हसकर बोला, बहन गिलेहरी, यानि कि उसने क्या गारा, उसने नीचे द जुगदी हो रही है किलैरी grease की बंदर भीय कर रहा हुए यह तुम हो क्या बोला उस्ने जो बंदर था उस नीचे चानक kisड़ाक के बोला उसको किसंग olması को उसको एक आन्य को वोला और horse जो बंदर की जो पूँच है कह रही मैं आपके पूँच को जूला समझ कर जूल रही थी ठीक है बड़ा मज़ा आ रहा था क्या बोला से मुझे बड़ा मज़ा रहा था और गिलेरी हस्ते हुए पेड की डाली पर चड़ गई क्या बोला से गिलेरी हस्ते हुए क्या करी पेड की डाली पे चड़ गई यह छोटी से हमने जो स्टोरी है बंदर और गिलहरी के बारे में पढ़ी है और यहां हमने क्या चीज़ देखी है एक बंदर है जो अराम से जंगल के पेड़ पे बैठा हुआ है और एक छोटी सी गिलहरी क्या कर रही है उचल कूद और खेल कूद कर और उसे क्या सिखाए सिर्फ एक पूँच दिखी है और पूँच पे उगिलहरी क्या कर रही है चड़ गई है और उसे समझ रही है कि मैं अच्छे से जूल रही हूँ ठीक है तो थांक्यू चल्रें